तो हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल total science 2M में। तो चलिए, ये objective जो आज हम कराने वाले हैं ये आपके एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। अगर आप class 10th में हैं तो ये objective आपको हमेशा याद होना चाहिए, ठीक है। अगर आपको याद नहीं है तो आज ही याद कर लीजिए और हम देखते हैं कि आप सभी को ये सभी objective क्या याद है। तो चलिए, पहला objective है आपके सामने है, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जल्दी से बताइएगा कि बहते हुए रक्त को रोकने में कौन उपयोगी यौगिक है। यानी मान के चलिए कट छट जहाँ जाता है बाबू, तो रक्त को रोकने में धोने वाला सोडा, खाने वाला सोडा या नौसादर या फिटकिरी। तो देखिए यहाँ पे आप लोग नाई के दुकान में जाते होंगे, जब बाल कटाने तो कट उठ जाता है दाढ़ी बनाने में, तो यहाँ पे किसका प्रयोग करता है जी, तो फिटकिरी का यहाँ पे प्रयोग करता है और बहते हुए रक्त को रोकने के लिए फिटकिरी मददगार होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए दूसरा नंबर प्रश्न है और आप सभी लोग बताइए, मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग बिल्कुल दीजिएगा कि सामान्य नेत्र के लिए स्पष्ट न्यूनतम का जो दूरी होता है वो कितना होता है। 25 मीटर, 2.5 सेंटीमीटर, 25 सेंटीमीटर या 2.5। तो यहाँ पे बिल्कुल ही सामान्य नेत्र के लिए जो स्पष्ट न्यूनतम का दूरी, न्यूनतम दूरी होगा वो हो जाएगा मेरे साथी 25 सेंटीमीटर। यहाँ पे बिल्कुल ही राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी फोर चांद के पार चलो, ठीक है। चलिए तीसरा नंबर प्रश्न है कि विद्युत बल्ब में, विद्युत बल्ब में फिलामेंट का तार जो होता है वो किसका बना होता है। मेरे साथी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आपके इस चैनल पर सभी सब्जेक्ट का objective कराते हैं, ठीक है। तो विद्युत बल्ब का जो फिलामेंट बना होता है लोहा का होता है, तांबा का होता है, टंगस्टन का होता है या एल्युमिनियम का होता है। तो बिल्कुल ही कि विद्युत बल्ब का जो टंग फिलामेंट होता है वो टंगस्टन का बना होता है। ऑप्शन नंबर सी फोर चांद के पार चलो। चलिए अगला नंबर प्रश्न है कि शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है। मेरे बाबू, मेरे साथी, मेरे जितने भी स्टूडेंट हैं आप सभी लोग आंसर दीजिएगा कि शुद्ध जल का जो पीएच मान होता है बाबू वो आप सभी को पता होगा, याद नहीं है तो याद कर लीजिएगा, 7 होता है, ठीक है। कितना होता है, 7 होता है। चलिए अगला प्रश्न है कि निकट दृष्टि दोष का निवारण किस लेंस से करते हैं। देखिए यहाँ पे ऑप्शन है निकट दृष्टि दोष का निवारण किस लेंस से किया जाता है, उत्तल लेंस से, या यहाँ पे अवतल से, समतल से या बाईफोकल लेंस से। तो देखिए अगर निकट रहेगा बाबू, ठीक है, निकट तीन रहेगा, एक दो तीन, तो आपको लगा देना है चार पे, तीन रहेगा चार लगा देना, यानी एक दो तीन चार पे अवतल पर। अगर यही रहेगा दूर दृष्टि दोष, तो दूर रहेगा तो तीन पे लगाना है, यानी दूर से यानी उत्तल लगा देना है दूर में, ठीक है, याद रखना है। दूर रहेगा तो तीन पे या तीन रहेगा तो चार पे लगा देना है, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न है कि धारा मापने में किसका उपयोग करते हैं? तो देखिए याद रखिएगा धारा मापने में जो हम लोग उपयोग और प्रयोग करते हैं ये एमीटर का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर होगा। चलिए और नेक्स्ट प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं कि चंद्रमा पर खड़े अंतरिक्ष यात्री को जो आकाश है वो कैसा प्रतीत होता है। अगर मान के चलिए कोई चंद्रमा पर कोई व्यक्ति खड़ा है तो उसको जो आकाश यहाँ पे कैसा दिखाई देगा, तो यहाँ पे नीला दिखाई देगा, हरा दिखाई देगा, लाल या काला। तो काला यहाँ पे दिखाई देगा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर होगा। चलिए एट नंबर प्रश्न है कि इंसुलिन की कमी के कारण कौन सा रोग होता है? तो देखिए मेरे प्यारे साथी, इंसुलिन की कमी से घेंघा होता है, मधुमेह रोग होता है, बौनापन होता है या टीबी होता है। तो इंसुलिन की कमी से मधुमेह होता रोग होता है, जिसे हम लोग चीनिया रोग भी कहते हैं, हिंदी में डायबिटीज भी कहते हैं, ये सभी लोग ये मधुमेह रोग का ही कहा जाता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न की दाढ़ी बनाने में कौन सा दर्पण का प्रयोग किया जाता है? उत्तल का, अवतल का, या यहाँ पे देखिए समतल का, या इसमें से कोई नहीं। तो देखिए आपको पता होगा कि जो दाढ़ी बनाने में हम लोग प्रयोग करते हैं दर्पण का, वो दर्पण होता है बाबू अवतल दर्पण का होता है, ठीक है, क्योंकि इसमें यहाँ पे बिल्कुल ही सही उत्तर अवतल दर्पण हो जाएगा। चलिए अगला है कि शुद्ध सोना, यहाँ पे शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? तो यहाँ पे 24 कैरेट का शुद्ध सोना होता है, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं बाबू? मेरे साथी आप सभी लोग जल्दी से बताइएगा। तो इंद्रधनुष में आपको पता है कि सात रंगों का मेल होता है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न कि आवर्त सारणी में कितने वर्ग होते हैं? तो देखिए आवर्त सारणी जो होता है एक खड़ा होता है, एक पड़ा होता है, ठीक है। तो खड़े वाले को यहाँ पर से बोला है वर्ग, तो खड़े वाले को वर्ग कहा जाता है और पड़े वाले को आवर्त कहा जाता है। वर्ग की संख्या अठारह होता है, आवर्त की संख्या सात होता है। हमसे पूछा है कि वर्ग कितने होते हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा।
चलिए अगला प्रश्न कि मानव हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं? बाबू याद रखिएगा कि मानव हृदय में चार चेम्बर होते हैं। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे दो निलय दो आलिंद। क्या होता है? चार चेम्बर होता है जिसमें से दो निलय होता है, दो आलिंद होता है, दो आलिंद होता है। आपको एकदम याद रखना है, बेहतरीन ढंग से बेहतरीन नंबर लाना है तो आपको डेली यहाँ पे बेहतरीन क्वेश्चन कराया जाता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है कि डेंगू उत्पन्न करने वाले मच्छर किस तरह के जल में उत्पन्न होते हैं? डेंगू जो उत्पन्न होता है बाबू, डेंगू उत्पन्न करने वाले जो मच्छर होते हैं ये किस तरह के जल में? खारा जल में, ऑप्शन नंबर बी शुद्ध जल में, सी गंदा जल में, या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए अगर डेंगू बोलेगा, डेंगू बोलेगा बाबू तो ये शुद्ध जल में पनपता है, उत्पन्न होता है। और मलेरिया बोलेगा, मलेरिया बोलेगा तो ये गंदा जल में होता है, ठीक है। मलेरिया गंदा जल में, डेंगू शुद्ध जल में। चलिए अगला प्रश्न है कि ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या होता है? तो ऊर्जा का एसआई मात्रक आपको बिल्कुल हमें कमेंट करना है कि इसका पंद्रह का राइट आंसर क्या होगा, ठीक है। कमेंट करके सभी स्टूडेंट आंसर दीजिएगा, ये आपको एच डब्ल्यू दे रहे हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है कि बहते हुए रक्त को रोकने में कौन उपयोगी है? तो आपको पहले ही बताया कि फिटकिरी ये बहते हुए रक्त को रोकने में मदद करता है। चलिए अगला प्रश्न है कि सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ कौन होता है? तो देखिए सबसे कठोर जो प्राकृतिक पदार्थ होता है वो यहाँ पे क्या होता है? हीरा होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि मास्टर ग्रंथि क्या कहलाता है? तो देखिए मास्टर ग्रंथि को ही हम लोग पिट्यूटरी ग्रंथि कहते हैं, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा जी? ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि उड़हल किस प्रकार का फूल है मेरे साथी? तो देखिए उड़हुल जो है वो द्विलिंगी है, एकलिंगी है, या दोनों है, या इनमें से कोई नहीं। तो एकदम आपको याद कर लेना है कि जो उड़हल है ये द्विलिंगी प्रकार का फूल है, और ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे जितने भी स्टूडेंट लगा रहे हैं बाबू सभी का सही आंसर है। चलिए लास्ट है बीस नंबर क्वेश्चन कि संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो संगमरमर का है ये जिप्सम से बनता है। जब जिप्सम को दो सौ तिहत्तर केल्विन पर गर्म कर किया जाता है तो ये संगमरमर बनता है। सॉरी सॉरी यहाँ पे ये संगमरमर नहीं जी, जिप्सम को जब गर्म करते हैं तो हम प्लास्टर ऑफ पेरिस बनता है। सॉरी संगमरमर का जो रासायनिक सूत्र होता है वो सी ए सी ओ थ्री होता है बाबू। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर चैनल पर नए थे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।